Kart है, यह पूरी की पूरी जो kart है, उसका mass capital M है, problem को देखो और फिर video पौच करो और खुद solve करने की कोसिस करो, यह kart capital M rest आने smooth surface पर rest है, और simple pendulum है, यह simple pendulum भी mass M का है, इस्ट्रिंग ब्रेक अगर इस्ट्रिंग ब्रेक होती है तो यह बहुत सारा कोलीजन करता है और फाइनली यहां यह होल है यह होल है वो इसमें गिर जाएगा distance between the string and the slot यह जो slot है यहां जो होल है वो L distance से दिया हुआ है ऐसा numerical में कह रहा है बच्चों यह L ऐसा दिया हुआ है यह वाली distance L है और यह smooth surface पे find the displacement of the card during this position अगर यह collision यहां से तूट जाता है और यह बहुत बार collision करता है और finally यह यहां से ball गिर जाता है तो काट किधर गया होगा कितने से गया होगा उसको हमें displacement निकालना है तो मैं आपको बता है था कि जैसे यह rough surface पे इसको ले जाके हम रख देते हैं काट को at rest मान लो तो हम displacement अगर यह rest में होता काट तो displacement of center of mass in x axis में कितना आ जाएगा बोलो काट में rest में चला गया बोलो यह जो यहां से तूटा है यह यहां से तूटा है और यह distance l है इस ट्रिक से जब यह यहां से तूटा है तो l आगे जाएगा l आगे जाएगा मतलब ml और यह काट का 0 ठीक है कि काट को rest मान लिया और इन दोनों का mass capital M plus small m के एक्कोल आ जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि जो center mass है इतना आगे displaced हुआ होगा center mass आगे displaced हुआ होगा तो काट इतना ही पीछे displaced हुआ होगा the cart will move in this direction ठीक है this is the displacement of the cart क्योंकि यह positive है तो displacement of cart जोगा जाएगा वो minus ml और यह capital M plus small m के एक्कोल आ जाएगा this is the final displacement यह cut इदा जाएगा